हाय एवरीवन, स्वागत है आपका rs creation study channel में। तो आज का हमारा जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं वो है Henry Louis Vivian Derozio के बारे में, और हम लोग इनकी लाइफ के बारे में देखेंगे, इनके वर्क के बारे में देखेंगे and the early voice of identity. तो हम लोग Early Voice of Identity के बारे में डिस्कस करेंगे, बात करेंगे, और जो इनकी यंग मूवमेंट थी बंगाल में उसके बारे में बात करेंगे इन, और देखेंगे कि इंडियन सोसाइटी के ऊपर इसका क्या इम्पैक्ट था। तो सबसे पहले हम लोग जो है हेनरी की लाइफ के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो हेनरी का जन्म जो था वो कलकत्ता में हुआ था, 1809 ईस्वी में हुआ था, और इनके ये जो थे इनकी डेथ जो थी 1831 ईस्वी में हो गई थी। मतलब मात्र 22 साल ही ये जो थे जी पाए थे। इनकी लाइफ जो थी 22 साल की थी, लेकिन इस 22 साल की लाइफ में भी इन्होंने काफ़ी बड़े-बड़े काम कर दिए थे। तो ये जो थे इनको जो है फर्स्ट नेशनलिस्ट पोइट भी बोला जाता है। तो ये पोइट थे एंड असिस्टेंट हेडमास्टर थे ऑफ हिंदू कॉलेज कलकत्ता, ठीक है, जो हिंदू कॉलेज है वहाँ पर हेडमास्टर थे। तो इसके बाद ये जो थे ये एक रेडिकल थिंकर थे, मतलब सुधारवादी सोच वाले व्यक्ति थे। One of the first Indian educator, पहले ऐसे एजुकेटर थे जिन्होंने जो है प्रसार किया था वेस्टर्न लर्निंग का और जो साइंस होती है इन सारे टॉपिक्स का among the young man of Bengal. मतलब बंगाल के यंग मैन और जो यंग जनरेशन थी उनमें इन्होंने जो है जो वेस्टर्न एजुकेशन और साइंस वगैरह थी उनका प्रचार किया और बहुत ज़्यादा उसको बढ़ावा दिया। तो हेनरी जो थे son of Indian father and an English mother, तो हेनरी को जो है एंग्लो इंडियन कहा जाता है। तो इनकी जो मदर थी वो इंग्लिश थी। और Derozio जो थे उस टाइम इन्फ्लुएंस हुए थे बहुत ज़्यादा, जो इंग्लिश रोमांटिक पोइट्स होते थे उनसे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे, इनका जो वर्क होता था। इन्होंने जो है अपना वर्क पब्लिश करवाना स्टार्ट कर दिया था, अपना वर्क लिखना स्टार्ट कर दिया था बहुत ही अर्ली एज में। और ये जो थे पैट्रियाटिक पोइम्स लिखते थे क्योंकि ये पोइट थे ना, और जो कि व्हेन ही वॉज सेवनटीन, जब ये सत्रह साल के थे, ये जो इनकी जो पोइम्स थी और इनका जो वर्क था उन्होंने इनको जो है brought him into the attention of the intellectual elite of Calcutta. जो मतलब बड़े-बड़े पढ़े लिखे लोग होते थे उनकी नज़रों में आ गए ये अपनी वर्क की वजह से, इनका वर्क इतना अच्छा होता था। और ये जो थे इन एटीन ट्वेंटी सिक्स मतलब 1826 में he was appointed instructor at Hindu college. जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये 18 साल की उम्र से ही कॉलेज में पढ़ाना इन्होंने स्टार्ट कर दिया था, बहुत ही छोटी एज में, ठीक है, जब मतलब यूथ को पता भी नहीं होता उनको क्या करना है, तब इन्होंने जो है दूसरों को पढ़ाना स्टार्ट कर दिया था। वहाँ पर जो है इनकी जो ब्रिलियंट टीचिंग इन्फ्लुएंस था वो स्टूडेंट के ऊपर पड़ता गया, और इससे क्या हो गया, वॉन हिम देयर लॉयल्टी। तो वो जो स्टूडेंट थे वो इसके बहुत ज़्यादा लॉयल बन गए, मतलब इस, इनकी जो बातें थी उनको बहुत ज़्यादा सीरियसली लेने लगे, उनकी, उनको फॉलो करने लगे।
तो इन्होंने क्या किया कि ऑल क्लासेस के जो स्टूडेंट थे उन सबको अट्रैक्ट करना स्टार्ट कर दिया अपनी तरफ, और जो इंटर ये जो थे इंटरेक्ट करते थे फ्रीली स्टूडेंट के साथ, और उनको जो है इवन क्लास के बाद भी, सिर्फ क्लास में ही नहीं क्लास आवर के बाद में भी, और वेंट टू हिज होम, उसके घर जाते थे students, where he discourse with them freely, वहाँ पर वो जो था उनके साथ बात करता था freely on all sort of topics, जितने भी टॉपिक्स थे। His zeal for interacting with student was legendary, ठीक है। इसको जो है स्टूडेंट, इनको जो है स्टूडेंट के साथ बात करना, उनके साथ फ्रीली डिस्कस करना अपने विचार, इनको बहुत ज़्यादा पसंद था और ये जो थे बहुत ज़्यादा डिस्कस करते थे। जो इनके लेक्चर्स होते थे वो प्रेजेंटेड होते थे क्लोजली रीजन्ड आर्ग्यूमेंट, मतलब तर्क बेस्ड आर्ग्यूमेंट के साथ वो प्रेजेंट होते थे, क्योंकि इनकी जो ऑन हिज वाइड रीडिंग, इनकी जो इन्होंने बहुत सारी चीज़ें पढ़ रखी थी और ये एनकरेज करते थे स्टूडेंट को पढ़ने के लिए फ्री थिंकिंग टेक्स्ट, मतलब जो जैसे राइट ऑफ मैन हो गया, ऐसी ऐसी बुक्स उनको पढ़ने के लिए बोलते थे। He encourage questioning the orthodox Hindu customs, उनको बोलता था, बोलते थे कि वो जो ऑर्थोडॉक्स हिंदू कस्टम है उनको आप जो है क्वेश्चन करो, उनको जो है आप पूछो कि ऐसा क्यों होता है और उनको अपोज करो। He infuse in his student the spirit of free expression, तो ये ये जो थे अपने स्टूडेंट के साथ फ्री एक्सप्रेशन में आ, मतलब बहुत ज़्यादा ओपनली उनके साथ इंटरेक्ट होते थे और उनको जो है नॉलेज और पैशन के बारे में बहुत ज़्यादा बताते थे और उनको इन सारी चीज़ों को अडॉप्ट करने के लिए कहते थे कि आप जो आप भी जो है अपनी लाइफ को इस वे में जिए और जो और क्वेश्चन करो जो irrational religious and cultural practice होती है, मतलब जो गलत जो ओल्ड कस्टम होते हैं, रिलीजियस प्रैक्टिसेस होती है, जैसे सती प्रथा होती थी पहले, चाइल्ड मैरिज होती थी, तो इन सारी चीज़ों के ये खिलाफ थे। तो ये जो थे जैसे राजा राम मोहन रॉय थे तो उन्हीं की आइडियोलॉजी को ये फॉलो करते थे, ठीक है। तभी ये एक रेडिकल थिंकर थे, मतलब सुधारवादी सोच वाले व्यक्ति। तो थोड़े ही टाइम के अंदर जो है जो कि बेस्ट बॉयज़ होते थे कॉलेज के, वो इनकी तरफ अट्रैक्ट होना स्टार्ट हो गए, इनकी बातें सुनना स्टार्ट कर दी उन्होंने। तो ये जो हेनरी थे इन्होंने उनको कॉन्स्टेंटली एनकरेज किया to think freely and question all authorities. एक तो आप सोचो फ्रीली और सारी की सारी अथॉरिटीज़ को आप जो है क्वेश्चन करो। और Derozio ने जो है प्रमोट किया रेडिकल आइडियाज़ को थ्रू हिज टीचिंग, अपनी टीचिंग के through by organising an association. तो उन्होंने जो है एक एसोसिएशन बनाई थी जिसका नाम था एकेडमिक एसोसिएशन, जहाँ पर जो है डिबेट की जाती थी, डिस्कस किए जाते थे जो मुद्दे होते थे, टॉपिक होते थे on literature, history, philosophy, science, her topic के ऊपर आइडियाज़ और सोशल नॉर्म्स फ्रीली डिबेट की जाती थी। तो ये जो था Derozio ने बनाया था एक क्लब जो है, क्लब, ठीक है, डिबेटिंग क्लब कहा जाता है इसको।
तो जितनी भी एक्टिविटीज़ थी, ठीक है, Derozio ने क्या किया कि मतलब उनके जो एक्टिविटीज़ थी उनसे चार्म्ड हो गए स्टूडेंट जो थे, बहुत ज़्यादा उनकी तरफ अट्रैक्ट होने लग गए और young students of Calcutta and brought about an intellectual revolution among them. उनके अंदर जो था इंटेलेक्चुअल रेवोल्यूशन होना स्टार्ट हो गया, उनकी थिंकिंग जो है चेंज होना स्टार्ट हो गई, सुधारवादी सोच वाले हो गए सबके सब, रेडिकल थिंकिंग वाले हो गए जो यंग जनरेशन थी, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा, और जो Derozio थे इनके स्टूडेंट्स को बोला जाता था Derozians, Derozians, ठीक है, और यंग, यंग मैन और यंग बंगाल। तो जो Derozio थे उनको बहुत ज़्यादा ग्रेट प्लेजर मिलता था interaction with student, interaction students के साथ इंटरेक्शन करके, और वो बहुत ज़्यादा कुछ लिखा करते थे स्टूडेंट्स के बारे में, अपने स्टूडेंट्स के बारे में, ठीक है। उनकी एक लाइन है, मैं आपको बताती हूँ, expanded like the petal of young flower I watch the gentle opening of your your mind. मतलब एक फ्लावर की तरह जिसकी जो पेटल्स होती हैं, जो पंखुड़ियाँ होती हैं, वो बहुत आराम से एक्सपेंड करती है ना, जो खुलती है बहुत जेंटली तरीके से, उसी तरह से मैं भी आप लोगों के जो दिमाग है उनकी ओपनिंग को वैसे ही फील कर सकता हूँ, उसको देख सकता हूँ, ठीक है। तो ये जो अपने स्टूडेंट्स के बारे स्टूडेंट्स के बारे में बहुत कुछ लिखा करते थे। और ये जो थे, क्योंकि इनके जो एज गैप था ना वो इनके स्टूडेंट्स के साथ बहुत कम था, और कोई कोई स्टूडेंट्स तो इनसे बड़े होते थे, ओल्डर होते थे, कुछ यंगर होते थे, कुछ ओल्डर होते थे, कुछ सेम एज के होते थे, क्योंकि ये बहुत छोटी उम्र में, 18 साल की उम्र में इन्होंने पढ़ाना स्टार्ट कर दिया था और 22 साल की उम्र में इनकी डेथ हो गई थी। तो जब जो स्टूडेंट्स थे उनकी थिंकिंग जो थी रेडिकल होने लगी और बहुत ज़्यादा चेंज आने लगा, तो उसके बाद क्या हुआ, the Young Bengal movement start हो गई। तो जब Young Bengal Movement जो चली, वो चली, जो Young Bengal Movement का टाइम था वो था 1820 से लेकर के 1830 के बीच में, ठीक है। तो ये जो था, ये जो टाइम था ये सिर्फ और सिर्फ 8-10 साल का पीरियड था जिसमें Young Bengal Movement जो थी अपनी ऊंचाइयों पर थी। और इस मूवमेंट की शुरुआत किसने की थी, हेनरी ने की थी। तो हेनरी के ये जो रेडिकल और इंटेलेक्चुअल थॉट थे ये कहाँ से इंस्पायर हुए थे, तो ये इंस्पायर हुए थे फ्रेंच रेवोल्यूशन से, ठीक है, जो कि सेवनटीन एटी नाइन से लेकर के सेवनटीन नाइन्टी नाइन के बीच में चले हुए थे। और इसका मेन मोटो आपको याद होगा तो यही था कि जो फ्रीडम है, लिबर्टी है, इक्वालिटी है, वुमेन एजुकेशन है, वुमेन राइट्स हैं, तो फ्रेंच रेवोल्यूशन में भी ये सारी की सारी चीज़ें जो थी, मतलब लिबरल जो थिंकिंग थी ऑफ इंग्लैंड, वो सारी की सारी वहाँ पर फैल रही थी। तो इसी से इंस्पायर हुए थे हेनरी। तो अब हम लोग देख लेते हैं कि जो डेरोजियन होते थे, ठीक है, या फिर जो Derozio थे, उनकी आइडियाज़ और टीचिंग क्या थी, वो मतलब क्या चाहते थे। Derozio ने प्रमोट किया था रेडिकल आइडियाज़ को, और Derozio wanted to spread intellectual revolution among young student. Young student के अमंग ये जो थे इंटेलेक्चुअल रेवोल्यूशन फैलाना चाहते थे। तो इनके जो मेन पॉइंट थे जिनके ऊपर इनकी जो टीचिंग थी वो थे कि he was supporter of freedom of speech and thought.
और जो सेकंड था वो था क्वेश्चन ऑल अथॉरिटी की ऑल अथॉरिटीज़ को क्वेश्चन करो अगर कोई गलत कर रहा है। और थर्ड था लव, लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रीडम, ये सारी चीज़ें जो थी मतलब फ्रीडम के बहुत ज़्यादा ये सपोर्ट करते थे फ्रीडम का। Henry also support rights of education, मतलब rights and education of women, तो वुमेन की एजुकेशन के ऊपर भी इन्होंने काम किया था और उनके, उनको सपोर्ट करते थे। Henry criticise the social practice and religious belief of orthodox, orthodox Hinduism. जो ऑर्थोडॉक्स, जो छोटी सोच वाले जो रिलीजन बिलीफ होते थे और जो मतलब ऐसी थिंकिंग होती थी ओल्ड थिंकिंग, उनको इन्होंने जो है क्रिटिसाइज़ किया और opposed old social tradition and custom, जो जैसे सती प्रथा और चाइल्ड मैरिज और भी बहुत सारे ऐसे कस्टम होते थे, तो उनको इन्होंने बहुत ज़्यादा अपोज किया, खुलेआम अपोज किया। तो ये जो था अब 1830 के और 20 के, 20 और 30 के बीच में आप देख सकते हो कि ये टाइम बहुत ही ज़्यादा अर्ली था। तो इनकी ये जो थिंकिंग थी ये बहुत ज़्यादा टाइम से बहुत ज़्यादा एडवांस थी। तो ये जो Young Bengal Movement थी इसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं हुआ सोसाइटी के ऊपर, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एडवांस थी अपने टाइम से और कुछ ज़्यादा इम्पैक्ट तो नहीं पड़ा, क्योंकि सोशली मतलब सोशली इतना ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं थी उस टाइम। जो सोसाइटी थी वो सोशली बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं थी, उनके थॉट इतने ज़्यादा एडवांस नहीं थे। सोसाइटी जो थी वो इनके इनके विचारों के साथ में जो है नहीं चल सकती थी उस टाइम, मतलब इतना ज़्यादा पिछड़ी हुई सोच थी। और डेरोजियन बहुत ही अर्ली थे, मतलब उन, उस टाइम से बहुत ज़्यादा एडवांस थी इनकी थिंकिंग। जो सोसाइटी थी वो उस टाइम रेडिकलिज्म के लिए जो उसके लिए तैयार नहीं थी। एज ओल्ड कस्टम जो थे, ट्रेडिशन थे, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ग्रिप बनाए हुए थे सोसाइटी के ऊपर, बहुत ज़्यादा सोसाइटी को जकड़े हुए थे। अब इन ग्रिप को खुलने के लिए मतलब धीरे धीरे खुलना था इन ग्रिपों ने, एकदम तो नहीं खुल सकते थे ना ये जो एज ओल्ड कस्टम थे, ठीक है। सोसाइटी को जो है मॉडर्न होने में बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए था इन सारी चीज़ों को अपनाने में, और इसलिए सडन रेडिकल आइडियाज़ को एक्सेप्ट नहीं किया गया, रिजेक्ट कर दिया गया इनकी जो मूवमेंट थी उसको। डेरोजियन का इम्पैक्ट लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट नहीं था, शॉर्ट टर्म इम्पैक्ट था। तो इसका परिणाम क्या हुआ? इसका परिणाम ये हुआ कि 1831 में जो है हेनरी को जो है हिंदू कॉलेज से निकाल दिया गया और ये कहा गया कि इनके मतलब इनकी जो सोच है, इनकी जो थिंकिंग है वो काफ़ी रेडिकल है और इनकी टीचिंग भी काफ़ी रेडिकल है। जो स्टूडेंट्स है वो बहुत ज़्यादा इनकी थिंकिंग को जो है इनकी रेडिकल थिंकिंग को अपना रहे हैं, तो इस वजह से इनको निकाल दिया जाता है और इनको कॉलेज से निकालने के कुछ ही टाइम के बाद इनकी डेथ भी हो जाती है। लेकिन इनके जो डेरोजियन है, जो स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने काफ़ी इनको, इनके जो वर्क है उसको आगे ले जाया, ले गए वो लोग, उन्होंने फिर भी इनका वर्क जो है जारी रखा।
एक और कारण इनकी, इनकी ये जो मूवमेंट है इसको फेल होने का एक और कारण है कि इनका जो ये जो डेरोजियन है या फिर हेनरी है, इसको जो है सोशल ग्रुप और किसी भी क्लास से कोई खास सपोर्ट नहीं मिला, जैसे राजा राम मोहन रॉय को मिला था और बाकी जितने भी रेडिकल थिंकर थे जैसे टैगोर हो गए, वो जो थे मतलब वो कनेक्ट होते थे जनता के साथ, तो उनके साथ जनता जुड़ती थी, लेकिन इनके साथ ऐसा कुछ नहीं था। इनका मासेज में अच्छा कनेक्शन नहीं था, इसलिए इनकी मूवमेंट जो है धीरे धीरे फीकी पड़ती गई। और उस टाइम के बड़े इशू थे जैसे किसानों के मुद्दे हो गए, जो डेरोजियन ने एड्रेस नहीं किए, उनके बारे में इन्होंने डिस्कस नहीं किया, उनको इन्होंने नहीं उठाया, जो मतलब लोग जो जनता के साथ ये लोग जो है अच्छे से कनेक्ट नहीं कर पाए, तो इस कारण से इनकी जो मूवमेंट थी वो कुछ ही साल चली, मतलब लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट नहीं थे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इन्होंने मतलब कोई काम नहीं किया, इन्होंने बहुत से काम किए हैं। इनके इनके ऐसे काम हैं जिन्हें आज भी याद रखा जाता है, जैसे कि जैसे कि induction of Indian in higher grades of service, और जो सेकंड है वो है better treatment to Indian labour in abroad, जो कि ब्रिटिश कॉलोनी थी उस टाइम की। तो उस टाइम जो था इंडियन लेबर को जो है बहुत सारे मतलब जो अधिकार थे या फिर जो उनको बेटर ट्रीटमेंट की मांग की थी इन्होंने, और वो माने भी गए थे। और थर्ड है protection of right from oppressive zamindar. तो जब उस टाइम जो था जमींदार वाला सिस्टम था, तो तब के जो किसान होते थे या फिर जो मजदूर होते थे, तो उनको जो है उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाया, जो उनका शोषण करते थे जमींदार उनसे, जो फ्रीडम ऑफ प्रेस और ट्रायल बाय जूरी, तो ये बहुत से काम इन्हों इन्होंने किए हुए हैं। तो ये था हेनरी लुइस की लाइफ के बारे में और Young Bengal Movement के बारे में और इनकी आइडियोलॉजी, स्ट्रगल और इनका जो इम्पैक्ट था सोसाइटी पर वो आ, क्यों इन्हें याद किया जाता है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching my channel. मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.